प्यारे बच्चों, जैसा कि आप सभी जानते हैं, संस्कृत में गीतों की अविरल परंपरा रही है। संस्कृत, कुछ लोग कहते हैं कि यह जटिल भाषा है, प्राचीन भाषा है, लेकिन संस्कृत बहुत सरल भाषा है, बहुत सुमधुर भाषा है। इसमें संसार का जितना साहित्य है, उन सब का विपुल साहित्य संस्कृत भाषा में है। पूरे विश्व में सबसे अधिक शब्द भंडार वाला यदि कोई भाषा है तो वह भाषा है संस्कृत भाषा। बड़ी वैज्ञानिक भाषा है और संगीतमय भाषा है, सुमधुर भाषा है। आइए हम आज जिस पाठ को पढ़ने जा रहे हैं वह पाठ है एक संस्कृत गीत पर आधारित, संस्कृत गीतम। और इस पाठ का शीर्षक है भारतम भारतम भवतु भारतम। आइए इस गीत को पहले सुनते हैं, फिर इसका आनंद लेंगे। भारतम भारतम भवतु भारतम। आइए इस सुमधुर गीत को पहले सुनते हैं।
भारतं भारतं भवतु भारतम्। भारतं भारतं भवतु भारतम्। शस्त्रधारकं शास्त्रधारकं शस्त्रशास्त्रधारकं भवतु भारतम्। भारतं भारतं भवतु भारतम्। कर्मनैष्ठिकं धर्मनैष्ठिकं कर्म धर्मनैष्ठिकं भवतु भारतम्। भारतं भारतं भवतु भारतम्। मुक्तिदायकं भक्तिदायकं मुक्तिभक्तिदायकं भवतु भारतम्। भारतं भारतं भवतु भारतम्। शान्तिदायकं शक्तिदायकं शान्तिशक्तिदायकं भवतु भारतम्। भारतं भारतं भवतु भारतम्। भारतं भारतं भवतु भारतम्। भारतं भारतं भवतु भारतम्।
प्यारे बच्चों, अभी आपने इस सुमधुर गीत को सुना। अब इसके भावार्थ को समझने का प्रयास करते हैं। गीत के बोल हैं, भारतम भारतम भवतु भारतम। अर्थात हमारा देश भारत है और हमारा देश भारत कैसा है, हमारा देश भारत कैसा हो, वह इस गीत के माध्यम से बताया गया है। लिखते हैं, शस्त्रधारकम शास्त्रधारकम शस्त्र शास्त्रधारकम भवतु भारतम। प्यारे बच्चों, आप सभी भारत की जो प्राचीन काल की शिक्षा पद्धति रही है उसको आप भली भांति जानते हैं। भारत में प्राचीन काल में गुरु शिष्य परंपरा पर आधारित शिक्षा पद्धति चलती थी और गुरु के सानिध्य में जाकर शिष्य शिक्षा ग्रहण करते थे। शिष्य गुरु के पास रहकर जिस तरह से विद्या का अध्ययन करते थे, वे केवल कोरी विद्याओं का अध्ययन नहीं करते थे, अपितु जीवन में जो काम आने वाली विद्या है उन विद्याओं का भी अध्ययन करते थे। अर्थात वे शस्त्र विद्या का भी अध्ययन करते थे और शास्त्र विद्या का भी अध्ययन करते थे। अर्थात कर्म की शिक्षा का भी ग्रहण करते थे, पुरुषार्थ की शिक्षा भी ग्रहण करते थे और अपनी बुद्धि को वृद्धि के लिए या कहें कि ज्ञान की वृद्धि के लिए भी शस्त्रों और शास्त्रों दोनों की शिक्षा वे प्राप्त करते थे। तो इन्हीं भावनाओं पर आधारित यह पंक्ति है, शस्त्रधारकम शास्त्रधारकम। अर्थात भारत में जो शिक्षा है वह शस्त्र को धारण कराने वाला हो, भारत में जो शिक्षा है वह शास्त्र को धारण कराने वाला हो, अर्थात शस्त्र और शास्त्र दोनों में सामर्थ्यवान बनाने वाला शिक्षा हो। अर्थात हमारा भारत जो है शस्त्र को भी धारण करे और शास्त्र को भी धारण करे। इससे क्या होगा? इससे हम बुद्धि के बल से किसी से कम नहीं होंगे। कैसे? शस्त्र की विद्या जब हम सीखेंगे तो इससे हमारी बुद्धि को आवश्यक पोषण प्राप्त होगा और हम अपने बुद्धि बल से अपने सामर्थ्य को प्रकट कर सकते हैं। इसी तरह से हम शास्त्र विद्या में भी पारंगत हो। इससे क्या होगा कि इससे कोई भी शत्रु हम पर आक्रमण करने का हमारी ओर उंगली दिखाने का या हमें आँखें दिखाने का साहस नहीं कर पाएगा। इसलिए कहा गया, शस्त्रधारकम शास्त्रधारकम शस्त्र शास्त्र धारकम भवतु भारतम। और हमारा देश जो है शस्त्र और शास्त्र दोनों को धारण करने वाला हो, केवल शस्त्र ही धारण करने वाला ना हो, केवल शास्त्र ही धारण करने वाला ना हो, अपितु शस्त्र और शास्त्र दोनों को धारण करने वाला हो। अर्थात यहाँ के जो लोग हैं वे शस्त्र विद्या और शास्त्र विद्या दोनों में निष्णात हो, दोनों में निपुण हो, ताकि वे बुद्धि बल से, जिस हम विश्व गुरु की बात करते हैं, भारत जो है विश्व गुरु यदि बन सकता है तो बुद्धि बल से बन सकता है। तो भारत के लोग जो हैं बुद्धि बल से युक्त हों और साथ ही वे शास्त्र से भी युक्त हों। तो शस्त्र से युक्त हों और साथ ही शास्त्र से युक्त हों। तो शस्त्र से युक्त होंगे तब कोई शत्रु जो है हम पर उंगली नहीं दिखा सकता, हमारी ओर आँखें तरेर कर नहीं देख सकता। और हम शास्त्र से युक्त होंगे तब निश्चित रूप से हम शास्त्रार्थ करने में, अर्थात किसी भी गलत बात का विरोध करने में हम बौद्धिक रूप से सक्षम हो पाएँगे। इसलिए कहा गया शस्त्रधारकम शास्त्रधारकम शस्त्र शास्त्र धारकम भवतु भारतम। हमारा भारत जो है शस्त्र को भी धारण करने वाला हो, अर्थात शस्त्र में निष्णात लोग यहाँ हो और शास्त्र विद्या से भी परिपूर्ण लोग यहाँ हो। शस्त्र और शास्त्र दोनों विद्या से परिपूर्ण लोग यहाँ भारत भूमि में हो, ऐसा हमारा भारत हो, यह मंगल कामना इस गीत में किया गया है। आगे बातें कही गई हैं, कर्म नैष्ठिकम धर्म नैष्ठिकम। यहाँ भारत भूमि जो रही है वो सदैव कर्मठता पर आधारित रही है। कर्म करने का उपदेश जैसे आप जानते हैं गीता में दिया गया भगवान कृष्ण के द्वारा, और वैसे ही भारत के लोग पराक्रमी होते हैं, कर्मठ होते हैं, ये कर्म पर विश्वास करते हैं, कर्म से भाग्य को बदलने पर विश्वास करते हैं। तो कर्म नैष्ठिकम, कर्म की निष्ठा से युक्त यहाँ के लोग हों। धर्म नैष्ठिकम, केवल कर्म नहीं अपितु वे धर्म का भी पालन करने हों, करने वाले हों। धर्म कौन सा धर्म? धर्म मानव धर्म, अर्थात मानवता का धर्म जो है इसका पालन करने वाले यहाँ के लोग हों। अर्थात यहाँ के जो लोग हैं उनका कर्म पर विश्वास हो और धर्म पर विश्वास हो। केवल कर्म पर विश्वास हो, केवल धर्म पर विश्वास हो, ऐसा नहीं। कर्म धर्म नैष्ठिकम, कर्म और धर्म दोनों पर उनकी निष्ठा हो, अर्थात वे कर्म करने में भी पारंगत हो और मानवता के धर्म को भी पालन करने में वे पारंगत हो, उनकी बुद्धि वहां हो, वे उसमें रम जाएँ, अर्थात कर्म भी करें और अपने धर्म का भी पालन करने वाले ऐसे लोग हों। तो हमारा भारत कर्म प्रधान भी हो और धर्म प्रधान भी हो, दोनों से युक्त, कर्म धर्म दोनों से युक्त हमारा भारत हो। भवतु भारतम, भारतम भारतम भवतु भारतम। हमारा भारत जो है कर्म और धर्म की नीतियों से युक्त हो। यहाँ के लोग जो है कर्म और धर्म दोनों से संस्कारित हों। आगे कहा गया है मुक्तिदायकम भक्तिदायकम। यहाँ भारत में, भारत जो है बड़ी पुण्य भूमि कही गई है, देवभूमि कही गई है। विभिन्न देवी देवताओं का वास यहाँ भारत में है। वैसे भी जो जन्मभूमि होता है उसके विषय में कहा गया है जननी जन्मभूमिश्च स्वर्गादपि गरीयसी, अर्थात अपनी माता और जन्मभूमि ये दोनों जो हैं स्वर्ग से भी बढ़कर कहे गए हैं। तो ऐसे ही हमारा जन्म, हम सभी गर्वित हैं कि हमारा जन्म इस भारत भूमि में हुआ है। और भारत भूमि में जो जन्म लेते हैं, भारतीय संस्कृति में जीवन के चार लक्ष्य कहे गए हैं, धर्म, अर्थ, काम और मोक्ष। तो भारत भूमि बड़ी पवित्र भूमि है, यहाँ जन्म लेने वाले को सहज मोक्ष प्राप्त होता है। तो यहाँ की भूमि जो है वे कैसे हों? ये मुक्ति देने वाले हों और भक्तिदायकम, भक्ति देने वाले हों। केवल मुक्ति देने वाले हों, केवल भक्ति करने वाले हों या भक्ति देने वाले हों, ऐसा नहीं है। मुक्ति भक्तिदायकम, यहाँ के जो लोग हैं वे मुक्ति भी प्राप्त करें और उनमें भक्ति अर्थात अध्यात्म का भी संचार हो। ऐसा हमारा भारत हो, अर्थात भारत के जो लोग हैं वे एक तरफ मुक्ति के कल्याण की कामना करें, मोक्ष के कल्याण की कामना करें, मोक्ष की कामना करें और साथ ही साथ वे अध्यात्म को मानने वाले हों, अध्यात्म अर्थात भक्ति को मानने वाले हों। तो इस तरह से हमारा भारत जो है मुक्ति और भक्ति दोनों से संपृक्त हो, इस दोनों को मानने वाले यहाँ के लोग हो, ऐसा हमारा भारत हो, यह कल्पना की गई है। आगे एक पंक्तियों में कहा गया है शांतिदायकम शक्तिदायकम। भारत जो है आदिकाल से अब तक शांति की पहल करता रहा है। भारत के लोगों ने इतिहास में भी कभी किसी पर पहले आक्रमण नहीं किया है। हाँ, जिन्होंने आक्रमण किया है उनको मुंह तोड़ जवाब भी दिया गया है। तो शांतिदायकम, भारत के जो लोग हैं ये सुख और शांति से रहना पसंद करते हैं। ये लड़ाई झगड़ा में विश्वास करने वाले यहाँ के लोग नहीं हैं। यहाँ की रीति नीति में लड़ाई झगड़ा नहीं है।
यहाँ के लोग जो हैं शांति का अनुभव करना चाहते हैं, जीवन जो है सुखमय हो, जीवन जो है शांतिमय हो। और यहाँ के लोग भौतिक सुख सुविधाओं के पीछे नहीं जाते हैं, यहाँ के लोग शांति की कामना करते हैं, अध्यात्म के मार्ग से करने वाले लोग हैं। तो यहाँ के जो लोग हैं वे कैसे हों? शांति प्राप्त करने वाले हो। यहाँ के लोगों को शांति प्राप्त हो और शक्तिदायकम। लेकिन हाँ, उस शांति में यदि कोई भंग न, भंग, उसको भंग करना चाहे, उस शांति को कोई भंग करना चाहे, तो ऐसे लोगों के लिए पराक्रम की आवश्यकता होगी, एक शक्ति की आवश्यकता होगी। तो यहाँ भारत के जो लोग हैं इन्हें शांति भी प्राप्त हो और शक्ति भी प्राप्त हो, तभी वे अपने शांति को स्थापित कर पाएंगे। इसलिए कहा गया शांति शक्तिदायकम, अर्थात भारत के जो लोग हैं उन्हें शांति भी मिले और उन्हें शक्ति भी मिले। तो शांति और शक्ति दोनों से युक्त हमारा भारत हो, अर्थात भारत के लोगों को सुख और शांति भी मिले और साथ ही साथ शक्ति भी मिले, तभी वे पराक्रमी बन पाएंगे। और जब हम पराक्रमी होंगे, शक्ति से युक्त होंगे, तब कोई हमारी शांति में विघ्न या बाधा नहीं डाल पाएंगे। तो इस तरह से आप देख रहे हैं एक सरल और सुमधुर गीत के माध्यम से। सबसे पहले तो यहाँ शस्त्र और शास्त्र के धारण की बात कही गई है, इसके माध्यम से अपनी रक्षा और देश की रक्षा की बात की गई है। फिर यहाँ के लोगों को कर्म और धर्म का पालन करने का उपदेश दिया गया है। फिर मुक्ति और भक्ति के मार्ग अपनाने की बात कही गई है। फिर भारत के लोग जो हैं वे शांति और शक्ति से युक्त हों। ये सुंदर बातें इस सुमधुर गीत भारतम भारतम भवतु भारतम में कही गई हैं। तो निश्चित रूप से इस पाठ में जो बातें कही गई है ये हम सब के लिए, हमारे पूरे भारतवर्ष के लिए अत्यंत उपयोगी है। और निश्चित रूप से इस गीत से जो शिक्षा मिलती है ये हमें अपने जीवन में अपनाने की आवश्यकता है। अंत में सर्वेभ्यो नमो नमः।